अम हम बात करते हैं types of heterotropic nutrition, क्या एता है? types of heterotropic nutrition First type है heterotropic nutrition का syeprophetic nutrition Syeprophetic nutrition कौनस होते है? ऐसे organism जो अपना food dead, decaying, organic matter से लेते हैं This is the important point, syeprophetic organisms कौनस होते है जो अपना food dead, decaying, organic matter से लेते हैं इसे is not just plants dead animals rotten breads. जो खराब ब्रेड हो जाती है। सेप्रो का means у dwells of rice इस APRO का means RTX fatto time और many bacteriats bacteria, कुछ bacteria होते हैं वह इसे की bacteria's होते हैं इसे की बैक्टीआ स्टीس इस्ट काहां से लेता है अपना food? 중요 है्ट फूंढाया और many bacteria जे इनका इसका इसे की बाइक्ट्रीट Apple होढ़न Алपनाcem नोपनार्फटिटिटिक मोल ओफ नूट्रिशन का दूसरे living organism से जिसको हम कहेंगे host organism, यह क्या करता है उस organism के साथ रहे कर या उसके अंदर रहे कर अपना food लेता रहता है उससे, लेकिन उसको कोई परिशानी नहीं करता है, उसको मारता नहीं है, without killing them, ठीक है, उनको बिना मारे अपना food उनसे वो लेता रहता है, ठीक है, ऐसे organisms अपना food दूसरे living organism, जिनको हम host organism कहेंगे, जिनसे वो अपना food लेता है, उससे हम concentration कहेंगे, parasitic nutrition, कौन सो होते है, कसकटा, कसकटा आप से अपने अमर बेल देखिए, अमर बेल के करती है, वो दूसरे पेड के साथ में लगकर उसको सारा food ले लेता है, ठीक है, ऐसी roundworms होते ह दूसरे living organism, dog या, any dog or cattle, जिनके उसको सारी लेता हुआ उससे राउन वर्मस पायजाते है, वो क्या करते है, उनके इंटिस्टाइन में रह के उनका जितना food है, जितना food है, और कसकटा ब्लांट्स में होते है, ठीक हे, प्लांट्स का पलांन्स का परासित्रिक प्लांट का है कसकटा, प्लांट्स में पाया जाता है और यह है अनिमल्स में प्लांट्स में प्लांट्स में प्लांट्स में होती है और राउंड वम्स आनिमल्स में पाया जाते हैं कसकटा को हम अमर बेल कहते हैं ठीक है